कोरोना महामारी की वजह से देश में लगाए पहले लॉकडाउन के करीब एक साल बाद एक बार फिर वैसे ही हालात पैदा होने लगे हैं। महाराष्ट्र, केरल, पंजाब समेत देश के कई राज्यों में तो सीमित लॉकडाउन और रात का कर्फ्यू लगाने जैसे सख्त कदम भी उठाने पड़ गए हैं। बीते 24 घंटे में ही देश में कोरोना के 35,000 से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं तो 171 लोगों की मौत हो गई। वहीं देश की राजधानी दिल्ली समेत एनसीआर में भी कोरोना के लगातार बढ़ते आंकड़े डराने लगे हैं। दिल्ली में बीते 24 घंटे के दौरान 536 नए कोरोना केस सामने आए, जबकि 3 लोगों की संक्रमण के कारण मौत हो गई। राजधानी दिल्ली में कोरोना संक्रमण की दर में भी इजाफा देखने को मिल रहा है। अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि 1 जनवरी के बाद दिल्ली में एक दिन में आए कोरोना मरीजों का सबसे बड़ा आंकड़ा है। दिल्ली में इसके साथ ही एक्टिव मरीजों की संख्या भी 2702 हो गई है, जो कि 15 जनवरी के बाद राजधानी दिल्ली में एक्टिव मामलों का सबसे बड़ा आंकड़ा है। कोरोना का पॉजिटिविटी रेट बढ़कर 0.66% हो गया है। हालांकि दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने कहा है कि दिल्ली में कोरोना संक्रमण की स्थिति नियंत्रण में है। वहीं दिल्ली एनसीआर में कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच दिल्ली से सटे दो शहरों में पाबंदियां बढ़ा दी गई हैं। गाजियाबाद और नोएडा में प्रशासन ने सख्ती बढ़ाते हुए धारा 144 लागू की है। साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को भी और ज्यादा सख्त कर दिया है। प्रशासन की ओर से ये फैसला कोरोना के बढ़ते मामलों के मद्देनजर लिया गया है। आपको बता दें कि सरकार हर स्तर पर लोगों को बता रही है कि अभी कोरोना खत्म नहीं हुआ है, ऐसे में पूरी सावधानी बरतनी होगी। 17 मार्च को सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बैठक के दौरान कोरोना पर नियंत्रण के लिए राज्य सरकारों को निर्देश दिए। टेस्टिंग को बढ़ाने के साथ ही ट्रैकिंग और ट्रेसिंग पर भी जोर देने के साथ वैक्सीनेशन अभियान में तेजी लाने का निर्देश भी दिया। आपको बता दें कि बीते कुछ दिनों में कोरोना के केस लगातार बढ़ रहे हैं। महाराष्ट्र, केरल, पंजाब में हालात बेकाबू नजर आ रहे हैं। लॉकडाउन और नाइट कर्फ्यू दोबारा लगाया जा रहा है। ऐसे में जाहिर है कि कोरोना को लेकर लापरवाही लोगों को भारी पड़ सकती है। Navodaya Times के लिए संगीता सिंह की रिपोर्ट, दिल्ली।